स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो CameraTuesday में। आज हम लोग बात करेंगे Sony A7R Mark four five के बारे में। तो आइए समझते हैं तो ये क्या है। ये समझिए वही A7R Mark four का बॉडी उठाया गया, सेंसर उठाया गया, तो सेंसर वही 60 मेगापिक्सल है और अभी भी साइड इफेक्ट है क्योंकि वो स्टैक्ड सेंसर से नहीं बदला गया, तो अभी भी रोलिंग शटर थोड़ा सा मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट नहीं, थोड़ा ख़राब है, एट के पे बहुत ख़राब है। और हिसाब ये समझिए कि वो उठाए लेकिन बाकी सारा चीज़ बदल दिया, मतलब बॉडी सेम है, नाम सेम है और सेंसर सेम है, बाकी सारा चीज़ बदल दिया है। और इसमें दी बेस्ट स्क्रीन हिंज दिया गया है, यानी कि काफ़ी लोग को शिकायत होता है कि फ्लिप आउट स्क्रीन है, खासतौर पे फोटोग्राफर को। फोटोग्राफर का रहता है कि मेरा स्क्रीन हमेशा लेंस के लाइन पे रहना चाहिए, उससे आगे पीछे नहीं होना चाहिए। तो इन्होंने कर दिया कि ठीक है हम वो भी दे देते हैं। फिर हो गया वीडियोग्राफर को, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुझे मेरे तरफ देखे तभी मैं काम कर पाऊँगा, वो भी इन्होंने दे दिया। ये दोनों डाल दिए हैं जो मिक्स करके, ये बहुत ही स्मार्ट, मतलब कि आप आराम से खोलिए और टिल्ट भी कर सकते हैं ताकि आपका एक्सिस जो है वो एकदम सेंटर रहेगा। फ्रंट ले जाना फ्रंट ले जाइए, आगे घुमाना, मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट. मतलब ऐसा पैनासोनिक में एस एच वन में भी डाले थे, यहाँ सोनी भी डाले। सोनी का अ, मतलब पूरा हिंज मैकेनिज्म बहुत ही इफिशिएंट है। पैनासोनिक के कंपेयर में आप देखिएगा, पैनासोनिक लगा बस जोड़ दिया है, इसका लगता है मतलब थोड़ा सोच के डिज़ाइन किया गया है। तो बेस्ट स्क्रीन है, मतलब इसका स्क्रीन से किसी को कोई दिक्कत नहीं है। मतलब अब अगर आप इसका स्क्रीन पे से कहें, नहीं नहीं हमको इस तरह का चाहिए, नहीं, आपको जो चाहिए वो इसमें है, या तो अगर आपको स्क्रीन से दिक्कत होता है तो आपके, आपके दिमाग में कुछ गड़बड़ी है। दूसरा, प्रोसेसर में मेन छेड़खानी किया गया था। A seven R Mark four जब रिलीज़ किया गया था तो सोनी अपना पुराना जनरेशन का प्रोसेसर पे ही चल रहा था और उसके बाद जितने रिलीज़ किए चेंज किया, तो मतलब आर सीरीज़ अटक गया कि उसका प्रोसेसर आदम जमाने का था। तो बायोनिक्स एक्स आर प्रोसेसर जो इस्तेमाल कर रहे हैं, जो ए सेवन एस थ्री से उतारा गया था, तो इसमें हर चीज़ में रफ्तार बढ़ गई है। क्योंकि समझिए सेंसर जो है ना पूरा, मतलब चेन का देखें, पूरा camera का जो चेन है, डेटा पाइपलाइन है, उस पाइपलाइन का सिर्फ स्टार्टिंग कड़ी होता है आपका सेंसर क्या है। प्रोसेसर उसमें काफ़ी बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। आप सेम सेंसर को लेके बढ़िया प्रोसेसर से बदल दीजिए, आपका आउटपुट बढ़िया हो जाता है। तो वही समझिए कि बहुत अच्छा इसका बर्स्ट परफॉर्मेंस क्लियरेंस है। प्लस इसमें इन्होंने कार्ड फॉर्मेट भी चेंज कर दिया है, सिर्फ S D U H S two card से लेके ये आगे बढ़ गए हैं। अब आप इसमें आराम से C fast type A card इस्तेमाल कर सकते हैं और उस कार्ड का अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपका बफर परफॉर्मेंस एकदम साइमल्टेनियस हो जाएगा, यानी कि आप खींचते रहिए, बफर ऑलमोस्ट नहीं फुल होगा। तो बफर परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया कर दिया है और इसमें लॉसलेस कंप्रेशन रॉ दे दिया है। अब ये समझिए कि कंप्रेशन के बहुत सारे एल्गोरिदम आते हैं, मेजॉरिटी एल्गोरिदम लॉसी होता है, यानी कि वो डेटा फेंकता है बाहर। बहुत सारे ऐसे एल्गोरिदम होते हैं जो लॉसलेस होता है, यानी कि आपका फाइल छोटा किया जाएगा लेकिन कोई लॉस नहीं होगा, यानी जब उसे डीकम्प्रेस करेंगे वो वापस उसी साइज पे चलेगा, कोई भी ज़रा सा डेटा फेंक नहीं। तो अगर लॉसलेस है हमारे पास technology तो लॉसी क्यों इस्तेमाल करते हैं? बात है लॉसलेस बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग पावर चाहता है। अब आपने प्रोसेसर बम कर दिया तो अब इसमें आपको लॉसलेस कंप्रेशन का ऑप्शन मिलता है, यानी कि अब आप बड़ा बड़ा फोटो, क्योंकि 60 मेगापिक्सल का अगर शुद्ध रॉ लेंगे वो बहुत बड़ा फाइल साइज आता है, एक सौ पचास एम बी, एम बी का एक एक फाइल आ सकता है। तो उस जगह पे लॉस लेस कंप्रेशन आपको दोनों का देता है, मतलब आपका फाइल साइज भी छोटा करता है और आपका, अ, रॉ का पूरा डिटेल भी बचाए रखता है। तो ये काफ़ी स्मार्ट ऑप्शन था। मतलब ऐ-, ये नई बात नहीं कि सिर्फ सोनी ही पहले करता, बहुत सारे नाइकॉन में भी आता है। बात, बात वही समझिए कि पुराने प्रोसेसर में ये कर नहीं सकते थे, नए प्रोसेसर में लॉसलेस कंप्रेशन देते हैं। हाँ, लेकिन ये camera थोड़ा धीमा है, ये समझ लीजिए। इसका ना तो एफ पी एस किसी भी मामले में अच्छा नहीं है। 10 कहने को वो कह दे रहे हैं, लेकिन उसमें ये करो वो करो, आप सब चीज़ मिला के फाइव एफ पी एस पे ही मान के चलिए, स्पीड ज़्यादा नहीं है। और एट के सिर्फ ट्वेंटी फोर पर, पर सेकंड तक जाता है, फोर के सिक्सटी वो भी क्रॉप हो जाता है। और इसे मेन तिकड़म जो किया गया है वो है ए आई प्रोसेसिंग यूनिट, क्योंकि ये समझिए बहुत टाइम से चल रहा है, ए सेवन एस थ्री से ये उतारा गया था, तो ये तो अब ये ऑलमोस्ट हर में देने लगे हैं। लेकिन इसके बाद क्या नया डाले हैं, सबसे बड़ा, अ, अंतर जो डाला गया है उसमें बहुत भयानक तरीके का ए आई Improvement किए हैं। अ, मतलब सोनी के लिए ये बात समझना बहुत ज़रूरी है, मैं सोनी के हिसाब से बात कर रहा हूँ, ना कि ये बेस्ट ऑफ द बेस्ट है। कैनन काफ़ी अच्छा, अ, फाइव डी के मामले में काफ़ी अच्छा गया था। तो हिसाब ये समझिए कि इन्होंने मेन किया कि शिकायत क्या आ रहा था, शिकायत आ रहा था कि ए सेवन मार्क फोर जो है काफ़ी लोग खरीदे, लेकिन उसका low light auto focus performance जो है उतना अच्छा नहीं है, लो लाइट में मिस कर देता है। और ये थोड़ा समझने वाली बात है कि सिक्सटी मेगापिक्सल का नॉइज़ जो आउटपुट होता है सेंसर का वो इतना क्लीन होता ही नहीं है कि मतलब समझ रहे प्रोसेसर उसको क्रंच करके निकाल दे फोकस डेटा। तो इसीलिए जब प्रोसेसर बढ़ा दिए तो ऑटो फोकस बहुत इंप्रूव हो गया। तो अब इसका ऑटो फोकस में प्लस एक ए आई इंजन डाले हैं जो सिर्फ मतलब समझिए तीसरा आई सी डाला गया है जो सिर्फ और सिर्फ ए आई चलाता है और वो ये सारा काम करता है, ये जो ए आई प्रोसेसिंग यूनिट है। ये मतलब अगर सक्सेसफुल रहा इस मॉडल के साथ, आने वाले सारे सीरीज में ही उतार देंगे, क्योंकि ये काम ये कर रहा था कि सोनी को आई ट्रैकिंग बल्ले बल्ले, उससे आगे तो कुछ है ही नहीं। तो उन्होंने अभी कहा कि आई से काम नहीं चलेगा, पूरा बॉडी स्कैन करो, पॉस्चर स्कैनिंग समझ लीजिए एक तौर के। तो ये पॉस्चर का गेस करके बहुत सारा चीज़ अन-, अनुमान लगा लेता है। अनुमान का फायदा ये होता है ना कि जब वो अनुमान लगा रहा है कि आप टर्न मार रहे हो तो वो आपका शोल्डर पे फोकस करने की जगह पे सिर्फ फोकस करेगा, लेकिन आपका शोल्डर को एनालाइज करेगा, तो उससे उसको पता चलेगा आप टर्न होने वाले, तो उस प्री फोकस करके रेडी रहेगा कि आप टर्न मारे, आंख पे आपका तुरंत फोकस कर देगा। ये मतलब समझिए स्टिकीनेस कितना तेज आप चिपके रहते हैं फोकस पे, वो बढ़ा देता है। और इससे मतलब समझिए इनका मेन है लो लाइट में ये जेन्युइनली अच्छा हो गया, क्योंकि पुराने मॉडल में लो लाइट का परफॉर्मेंस बहुत ख़राब था, वो सुधार दिया। और एनिमल ऑटो फोकस, जिस मामले में कैनन का मतलब समझिए आई एंड फेस ऑलमोस्ट उतना ही था जितना सोनी का था, लेकिन एनिमल वो जेन्युइनली आगे चले गए थे। यहाँ पे चूंकि ये ए आई प्रोसेसिंग डाले हैं तो ये पहली बार कहना कि हम एनिमल ए एफ कर सकते हैं, ऑटो फोकस कर सकते हैं, जेन्युइनली अच्छा हो। मतलब ऐसा नहीं कि स्पॉट फोकस तो कुछ भी कर लेंगे, लेकिन एक होता है ना कि आई ए आई खुद देखा, समझा, एनालाइज किया कि अच्छा ये गिलहरी है, गिलहरी का आंख यहाँ पे होगा, आंख पे फोकस करो, उस पर ये कर लो। ये सब बहुत, अ, मतलब मुश्किल बात है। आर फाइव जेन्युइनली अच्छा था, शॉकिंग भी था कि इतना अच्छा कैनन एकाएक कैसे उतार दिया एनिमल के मामले में। तो सोनी मतलब अब उसके लेवल पे आ रहा है। तो ये समझिए पूरा ये इंडिपेंडेंट ए आई चिप जो है डाल के जा रहा है। और इससे दूसरा फ़ायदा भी हो रहा है कि डेडिकेटेड चिप होने से कि ये कलर मैनेजमेंट बहुत अच्छा हो गया है और इसका वाइट बैलेंस, मतलब पुराने वाले मॉडल में यही सबसे बड़ा कॉमन शिकायत आता था कि आपका वाइट बैलेंस मिस कर रहा है और लो लाइट पे आपका फोटो, ऑटो फोकस मिस कर रहा है, तो वो दोनों को सुधार दिया गया है। आईबिस काफ़ी सुधार दिया गया है, मतलब जो इनका इन बॉडी में स्टेबलाइजेशन है, लेकिन ये समझिए कि अभी भी वो उतना अच्छा नहीं है जितना कैनन का है। तो अगर आप हाथ पर रख के सेल्फी कर, मतलब सेल्फी व्लॉग टाइप बना रहे हैं, उतना अच्छा नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर आप टेलीफोटो लेंस लगा के कुछ करने की कोशिश करें तब ये जेन्युइनली आपको दिखाएगा कि हाँ भाई टेलीफोटो में ये है कि हाँ भाई हम ट्राईपॉड जैसा आपको स्टेबिलिटी दे देंगे, तो वो बहुत अच्छा कर दिया है टेली की है। लेकिन हाँ भाई व्लॉगिंग मत कीजिए, अगर आप व्लॉगिंग करना है तो प्लीज़ गिम्बल खरीद लीजिए। हाँ आपका हाथ थोड़ा मजबूत होना चाहिए उतना <laughs> वजन संभालने के लिए, लेकिन आप कर सकते हैं। और हाँ, इसका जो स्क्रीन है काफ़ी लोगों को गिम्बल के लिए वो पसंद आता है, क्योंकि इस गिम्बल में उस तरह का जगह नहीं था कि आप साइड में कर सको, सिर्फ टिल्ट ही करना से आपका काम चलेगा, तो टिल्ट कर सकते हैं इसमें। ई वी एफ पे भी काफ़ी मेहनत किया गया है, बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो दे सकते हैं। और हीट डिसिपेशन जो कि ए सेवन एस थ्री के बाद से इन्होंने, अ, मतलब समझिए हर नए वाले सीरीज़ में देने लगे हैं कि भैया ओवर हीटिंग की इशू ना हो। तो ये है इंप्रूवमेंट्स, मतलब मेन इंप्रूवमेंट्स जो सबको तुरंत पता चलेगा कि नहीं पहले से बहुत अच्छा ऑटो फोकस कर दिया गया है। और एनिमल पे जो ढंग से कि हाँ हम animal, cars, train, aeroplane, insect ये सब पढ़, अ, देख के स्टडी कर सकते हैं, ये कर पा रहे हैं। और अगर ये ए आई चिप जेन्युइनली अच्छा है तो चांसेस है कि आने वाले एक साल के अंदर सोनी और नया, अ, ट्रेनिंग डेटा अपलोड करते जाएगा और Improvement होते चला जाएगा। जैसे गूगल के पिक्सल फ़ोन लाइनअप का मतलब क्वालिटी इंप्रूव होती है ना, वैसे यहाँ पे भी होना पॉसिबल है। अगर ये जो ए आई चिप डाले हैं ढंग से लर्न कर सकता है तो चांसेस है ये इंप्रूव होता जाएगा, मतलब एक दो साल के अंदर और बेहतर हो जाएगा। अब बात करते हैं Video में। तो Video में यहाँ समझिए कि नॉट ग्रेट नॉट टेरेबल, मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट नहीं है और वर्स्ट ऑफ द वर्स्ट भी नहीं है। और हिसाब शुद्ध मामले में ऑप्शंस के मामले में कैनन आपको ज़्यादा बेटर ऑप्शन देता है, लेकिन कैनन आपको फाइव डी में, और फाइव डी से क्यों कंपेयर कर रहे हैं, आर फाइव से क्यों कंपेयर कर रहे हैं, क्योंकि दाम दोनों का सेम है। लेकिन बात समझिए कि उसमें आपको दो बहुत बड़ा खतरा लेना है। खतरा क्या, एक तो फिक्स है, सबसे पहला फिक्स है कि थर्टी मिनट का लिमिट। जैसे मुझे काफ़ी लोग ऐसे कहते थे कि आप बहुत तेज बोलते हो, भाई मेरा camera में थर्टी मिनट का लिमिट है, वो कैनन का camera है, तो वो लिमिट जो है उसको आप बाईपास नहीं कर सकते। जैसे कि मैं, आप कहोगे कैनन का इमेज स्टेबलाइजेशन अच्छा है, बहुत अच्छी बात है, मैं सोनी में गिम्बल लेके चलना पड़ेगा, अच्छा, झंझट होगा लेकिन कर सकता हूँ। आप कुछ भी करके वो थर्टी मिनट के लिमिट हटा नहीं सकते, झेलना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट वाला कि थर्टी मिनट की लिमिट जिनको फ़र्क पड़ता है वो शांति से नहीं खरीदने वाले, जिनको नहीं पड़ता है उसको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक दूसरे की आप रिस्क ले रहे हो ओवर हीटिंग के साथ। फाइव, फाइव सीरीज़ के जो camera उतारे थे जरूरत से ज़्यादा ही पावर दे दिए थे, और मतलब चैसी जो इन्होंने डिज़ाइन किया था उसमें हीट डिसिपेशन की जगह वो मतलब समझिए एक इंसुलेटर डिज़ाइन में बनाए थे, तो साइड इफेक्ट था कि वो ओवर हीट होता है। बार बार उन्होंने फर्मवेयर से सेटिंग बढ़ाते जा रहे, लेकिन बातें अभी भी वो ओवर हीट होता है। हाँ, अब लेट होता है, पहले बहुत कंजर्वेटिव थे, अब बहुत दूर तक पुश करते हैं, लेकिन आपका वैसा नहीं होने वाला कि ये camera है, मतलब अगर सोनी को लेकर यूज़ कर रहे हैं और कैनन को लेकर यूज़ कर रहे हैं, कैनन ज़्यादा बार आपका ओवर हीट से बंद होगा।
दूसरा, ये सब तो ठीक है, माइनर इशू है, ये सब आप मैनेज कर सकते हो, लेकिन जो सबसे कड़वा न्यूज़ अभी रिसेंटली मुझे पता चल रहा है कि कैनन थर्ड पार्टी लेंसेज को ब्लॉक कर रहा है। आर एफ माउंट में वो थर्ड पार्टी लेंसेज सीधे सीधे नहीं उतारा जाएगा। अब रहा बात आप करोड़पति हैं, कोई बात नहीं, लेकिन थर्ड पार्टी लेंसेज ज़रूरी होते हैं। जैसे कि मेरा ये कैनन एट हंड्रेड डी में इसमें सिग्मा का लेंस लगा हुआ है, सिग्मा, टैमरॉन, वॉइटलैंडर, टिकोना, सबको एक एक करके नोटिस भेज सकता है कैनन की हम नहीं आप बनाइए इसके लिए। और ये बहुत भारी पड़ने वाला है। तो अगर दोनों सिस्टम में चूज़ करना है, मैं सिर्फ इसी बात पे सबको बोलूँगा शांति से सोनी ले लो, क्योंकि अगर ये बात सच साबित हो गया और सोनी, अ, मतलब कैनन इसको रिवर्स नहीं करता, एक महीना ही हुआ है अभी तक और कैनन कह रहा है कि नहीं हमारा प्रोप्राइटरी उसमें कुछ है, प्रोप्राइटरी तो सबका में होता है। तो बात है कि ये मामला बहुत गंभीर है, क्योंकि थर्ड पार्टी लेंसेज ना, जो फर्स्ट पार्टी लेंस है उसका दाम को संभाल के रखता है, दूसरा ऑप्शंस देता है कि, क्योंकि बहुत बार होती है कंपनी ये देखी कि होली ट्रिनिटी लेंस है वो सोनी बढ़िया से बढ़िया बनाएगा, लेकिन फिर दू-, बाकी कंपनी देखी ना यार सोनी वाले से हम भिड़ेंगे हम पिट जाएंगे, एक काम करते हैं हम कुछ यूनिक लेंस बनाते हैं, यूनिक कॉम्बिनेशंस बनाते हैं, और वो कस्टमर को बेनिफिट होता है, सोनी को भी बेनिफिट होता है, कस्टमर को भी बेनिफिट होता है। कैनन जो ये रिस्क कर रहा है कि प्रॉफिट निकालने के लिए नहीं हम कोई भी आर एफ का नेटिव लेंस नहीं बनाएगा, ये बहुत खतरनाक है, बहुत बहुत ज़्यादा खतरनाक बात। बस ब-, आधा से ज़्यादा लोग इसी बात पे छोड़ देंगे, क्योंकि आपको अगर लगता है ना कि दो तीन लाख रुपए camera का दाम ज़्यादा है, लेंस का दाम आपने देखा नहीं है, अब वहाँ पे आपको थर्ड पार्टी लेंस की कीमत समझ पे आएगी। जैसे मैं सीधे बता रहा हूँ कि मैं किट लेंस के क्यों नहीं लिया, मुझे पता था थर्ड पार्टी में अच्छा लेंस मिल जाएगा जिसमें ऑटो फोकस है, इमेज स्टेबलाइजेशन अच्छा मिल गया, मैंने ले लिया, आराम से काम कर रहा हूँ। अब बोले नहीं सबके पास उतना अमीर होना चाहिए, हर कोई अमीर नहीं होता सर जी, मैं गरीब हूँ मैं मान लेता हूँ, अब आप अमीर हो तो ठीक है, थर्ड पार्टी वाला से दिक्कत नहीं हुआ, लेकिन ये बहुत ही ख़राब ऑप्शन है कैनन की तरफ से। दूसरा, क्या सोनी बल्ले बल्ले नहीं, सोनी क्रॉप के ऊपर, अब सोनी का ये पैटर्न बन गया है, हर चीज़ में क्रॉप के ऊपर क्रॉप डाल रहा है, मतलब इनका फुल, फुल फ्रेम खरीदने का कोई मतलब नहीं रह रहा है। आप फुल फ्रेम camera खरीद रहे हो, बोल रहे हैं नहीं सर जी फुल फ्रेम नहीं है, आप जैसे सिक्सटी एफ पी एस पे जाएंगे क्रॉप कर देगा, आप एक्टिव स्टेबलाइजेशन ऑन करेंगे वो और क्रॉप कर देगा। मतलब ए सेवन एस थ्री को छोड़ के और ए वन को छोड़ के, मतलब ऑलमोस्ट सब में ये इनका यही ऑप्शन है, क्रॉप पे क्रॉप, क्रॉप के क्रॉप, तो ये बहुत दिक्कत है। प्लस कैनन आपको रॉ देता है, अगर मान लीजिए आपको रॉ चाहिए तो इसमें रॉ लॉक कर सकते हैं, लेकिन आपको एक्सटर्नल कैप्चर करना पड़ेगा, वो फ़ायदा नुकसान दोनों है, आ, कर सकते हैं। एफ पी एस लो है, जैसे एट के जो है आ, बहुत लिमिटेड है इसका, सिर्फ ट्वेंटी फोर पी तक जाता है और प्लस फोर टू ज़ीरो जाता है, फोर टू टू नहीं जाता है, क्योंकि फोर टू टू का मतलब वही क्रोमा सब सैम्पलिंग कहा जाता है, आपका जितना वो अच्छा रहेगा, जैसे कि फोर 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 सिनेमा में इस्तेमाल किया जाता है, फोर टू टू, अ, मतलब मीडियम लेवल में टीवी शो में इस्तेमाल किया जाता है, फोर टू ज़ीरो आपका लो लेवल, अ, क्वालिटी पे आ गए हैं, तो फोर टू ज़ीरो ये एट के में दे रहे हैं, मतलब ज़बरदस्ती का ये एट के निकालने की कोशिश कर रहे हैं, या तो प्रोसेसर को ज़बरदस्ती का ये बॉटल नेक कर, क्योंकि यही प्रोसेसर ए वन में है, A one full high resolution पे चलता है, तो चांसेस है कि ये लोग ज़बरदस्ती का, अरे ए वन कोई क्यों खरीदेगा अगर इसी में हम सब दे दें, तो समझ रहे आधा दूर दे रहे हैं, तो इसीलिए मतलब एट के का इसका कोई सेंस नहीं बनता।
और फोर के में भी दिमाग ख़राब होगा कि अच्छा फोर के थर्टी में बल्ले बल्ले एकदम अति उत्तम फोटो आएगा, सिक्सटी अरे सर क्रॉप क्यों हो गया, और भी क्रॉप ए पी एस सी नहीं होगा बीच में होगा। अब बोलेंगे क्रॉप से फ़र्क नहीं पड़ता, पड़ता है। बात है कि अगर आप फ्रेमिंग कर रहे हैं तो फ्रेमिंग आप किस पे करते हैं, लेंस के बेसिस पे करते हैं ना। आप फ्रेमिंग आप सोचोगे मैं एफ पी एस बोलता हूँ, अल्लाह भैया फिर से मुझे दूसरा लेंस लगाना पड़ेगा या फ्रेमिंग फिर से चेंज करनी पड़ेगी। इसीलिए लोग मतलब सेंसर क्रॉप अच्छा आइडिया नहीं है। थोड़ा सा मैं समझ सकता हूँ कि एक्टिव क्रॉप कर रहे हो आप दस परसेंट कर ले रहे हो, ठीक है, बस दस परसेंट रखो, ऐसा नहीं कि दस परसेंट इसके लिए है, साठ परसेंट इसके लिए है, पचास परसेंट इसके लिए है, नहीं सर, वो, वो गड़बड़ रास्ते पे चले गए। Four to two ten bit eight K के लिए वो भी सिर्फ ट्वेंटी फोर फ्रेम पर सेकेंड, उतना अच्छा नहीं है। तो इसीलिए बोल, ख़राब नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि वाओ है, कि इसलिए कि खुदा नहीं वाओ। जैसे ए सेवन एस थ्री आया था, जनरली उन्होंने कोई भी नया, अ, फीचर नहीं डाला कि मतलब हम बेस्ट ऑफ द बेस्ट है, लेकिन सब चीज़ को इतना अच्छा से पॉलिश करके दिया कि हाँ भाई आपने ये ले लेना है और दिमाग नहीं लगाना है। यहाँ पे वैसा नहीं है, यहाँ पे बस मतलब मार्केटिंग फ्लेक्स कर रहे हैं कि एट के, एट के, एट के। अरे भैया सर आप तो एट के फोर के से क्या गुजरा कलर सैम्पलिंग दे रहा है, फोर टू, अ, ये है, फोर टू जीरो है, फोर टू टू भी नहीं है। और वहीं कैनन से कंपेयर करें, कैनन तो सीधा रॉ दे दे रहा है, इन बिल्ट रिकॉर्डिंग, तो वो तो सिनेमा में यूज़ हो जाए, आपका तो यूज ही नहीं हो पाएगा। और यही बोल रहा था कि एनिमल्स का ए एफ ऑटो फोकस में मेन मेहनत फोकस किया है, ऑटो फोकस इसका काफ़ी इंप्रूव कर दिया गया है कि बर्ड देखेगा और बर्ड का आई भी डिटेक्ट कर लेगा। वही ए आई में जितना काम किया सिर्फ, अ, एनिमल ऑटो फोकस पे ही किया गया है। मेन्यू सिस्टम भी इंप्रूव कर दिया, जो थर्ड जनरेशन से आएंगे उनको बहुत बड़ा अंतर दिखेगा। तो सवाल बनता है कि ये आपको खरीदना चाहिए कि नहीं। तो हिसाब ये समझिए ये camera है किसके लिए, ये camera है उनके लिए जो सोनी के बेसिक मॉडल्स में, जैसे कि ए सेवन सी में आपने ले-, गाड़ी खोला, गाड़ी शुरू की है आपकी, अ, मतलब जो इंडस्ट्री चला रहे थे, जो जॉब कर रहे थे, वो बल्ले बल्ले चलने लगा। अब आपके पास पैसा आ गया, अब आप चाहते हैं कि मैं और इन्वेस्ट करूँ, तब आप सोनी में घुस सकते हो। सोनी का A seven, uh, mark four series ले सकते हैं या ए सेवन, अ, are to आपके पास हो, मतलब क्योंकि बिक ही रहा था तभी सोनी इतनी बड़ी कंपनी बनी, तो चांसेस है कि बहुत सारे के पास इनका बेसिक एंड या पुराना वर्जन है जो एक दो जनरेशन से ज़्यादा पुराना है, उन सब के लिए बहुत बढ़िया जंप है। और उससे तो लगेगा कि आप मैजिक में आ गए कि जैसे ए सेवन सी से हो जाए, ए सेवन मार्क फोर से हो जाए, A seven R mark three से हो जाए। मार्क फोर से नहीं बोल रहा हूँ, मार्क फोर और मार्क फाइव के बीच में अंतर उतना बड़ा नहीं है। हाँ, अगर आप ऐसे जगह पे थे कि आपको मार्क फोर का ऑटो फोकस से बैंड बज रहा है तो खरीद लीजिए, नहीं तो ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं है। अ, और सोनी का A P S C line up में है, आप सोनी से खुश हो गए हैं कि ठीक है भैया हमको उसका कलर science समझ में आ गया, उसका क्या लोचा है हम समझ गए हैं, हम सोनी से ही काम करेंगे, ठीक है, तब आप इसमें कूद सकते हैं। और ये समझिए Improvement उतना बड़ा नहीं है। हाँ, ये कह रहे हैं ऑटो फोकस इंप्रूव किया है, जो कि दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है कि ऑटो फोकस इंप्रूव किया हुआ है, लेकिन उतना बड़ा नहीं कि कुछ नहीं से ओए होए होए गर्दा उड़ा दिया, वैसा नहीं। और ये एक्चुअली अच्छी बात है कि यानी कि A seven, R mark four अभी भी आप खरीद सकते हैं, सेकंड हैंड में भी खरीद पाएंगे, और वो ख़राब नहीं है, मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट नहीं है लेकिन ख़राब नहीं है। तो बेटर ऑटो फोकस और क्वालिटी ऑफ लाइफ Improvement जो किया गया है वो काफ़ी लोग के लिए, काफ़ी सारे professional camera rolling camera cycles में रहते हैं कि मतलब camera लॉन्च हुआ खरीद लेते हैं और पुराना camera बेच देते हैं, उससे पैसा रिकवर करते हैं और उनका इतना प्रॉफिट आता है camera यूज़ करने से कि वो उनके लिए कोई बात नहीं है, वो सिर्फ लेंस पे खर्च करते हैं, लेंस उनका मेन इन्वेस्टमेंट होता है, तो वो लोग आराम से इसको कर सकते हैं। क्वालिटी ऑफ, तब उनके लिए है क्वालिटी ऑफ लाइफ Improvement, चुपचाप से पैसा लो हमको दे दो।
तो वो कर सकते हैं। क्रॉप जो इसमें वीडियो में ज़बरदस्ती का क्रॉप डाला हुआ है उससे वीडियो में उतना यूज़फुल नहीं है, क्योंकि सिनेमाटोग्राफर अगर रहेगा वो सीधे बोलेगा भैया तुम हमको एट के फेंको, शांति से फोर टू टू दो या फोर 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 दे दो, अ, बिना क्रॉप के, हम ताकि फोर के में कर सकें, क्योंकि ये पिक्चर अभी भी फोर के में ही मास्टर किया जाता है, एट के की ज़रूरत नहीं है। और ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि हम लोग जो एस डी से एच डी में आए वो सबसे बड़ा जंप था, एच डी से फोर के में आए वो समझिए बहुत पीछे चल रहा था, सिनेमा इंडस्ट्री बहुत टाइम तक टू के का ही मास्टर बनाता था। रिसेंटली पिक्चर शुरू हुए हैं जो फोर के के मास्टर फाइल्स बना रहे हैं, मतलब जो मतलब एडिटर्स के पास जा रहा है जिसपे वी एफ एक्स लग रहा है वो सब फोर के पे हो। अब जाके, अ, फोर के का ये हो गया कि हाँ अब जितने नए पिक्चर हैं सब फोर के पे ही है, एट के अभी भी नहीं होता है कहीं, और कोई करेगा भी नहीं, क्योंकि फोर के से एट के का फाइल साइज तो आपका भा-, भाग जाएगा, लेकिन रेजोल्यूशन Improvement उतना नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हमारा आँख उतना नहीं देख सकता। और रहा बात कि आप 200 इंच का स्क्रीन में अगर आपको फोर के में दिक्कत नहीं हो रहा, टू के में नहीं हो रहा, टू के तक ही हम लोग चलते आ रहे हैं, तो आप समझ लीजिए ना कि आपको फोर के कितना बड़ा Improvement दे दे रहा है, और फिर एट के उससे बाद कोई नहीं है। और अगर कोई म्यूज़िक प्रोड्यूसर है बोले भैया ये सब नौटंकी फेंको, हमको एफ पी एस दो। म्यूज़िक प्रोड्यूसर खोजता है कि उसके camera में हाई एफ फ्रेम पर सेकंड हो, और सिनेमाटोग्राफर खोजता है उसका कलर, अ, रेजोल्यूशन ज़्यादा। आप दोनों नहीं दे रहे हो, मतलब ये आधा अधूरा क्यों कर रहे हो? और मेरा दिमाग खराब होता है कि भाई camera का मतलब camera होता है, फुल फ्रेम camera का मतलब होता है फुल फ्रेम camera, तो वो फुल फ्रेम कहाँ से हो गया? अगर आप दस परसेंट बोलते हो ठीक है, थोड़ा सा मैं लेंस एडजस्ट करूँगा ठीक है, कोई नहीं। आप बोले किसी में दस परसेंट है, किसी में तैंतीस परसेंट है, किसी में पचास परसेंट क्रॉप कर रहे हैं। भाई मैं बैठ के मैथ शीट लगाऊं कि इसमें कौन सा लेंस लगाना पड़ेगा, अरे ये शॉट करना है इतने एफ पी एस पे करना है, चलो ये लेंस लगाओ, अरे एफ पी एस बढ़ाने वाले चलो हटाओ लेंस बदलो। तो वो मतलब लिमिट कर देता है, ख़राब नहीं है, लेकिन मतलब एक होता है ना कि ये दिख रहा है मुझे कि सोनी ज़बरदस्ती का कोशिश कर रहा है कि नहीं नहीं इसमें सब फीचर मत दे दो ना, मेरा ए वन को क्यों खरीदेगा, इसमें मत सब दे दो कि मेरा ए सेवन एस थ्री सब नहीं खरीदेगा। तो ये थोड़ा बहुत वही है। अब वो सब चलिए माइनर इश्यूज हैं, क्योंकि आप उसके इर्द गिर्द आपको मान लीजिए फोर के थर्टी एफ पी एस ही चाहिए, आप खुश रहेंगे, बल्ले बल्ले रहेंगे, आपको कोई बी पी हाई नहीं होगा। लेकिन जिस चीज़ का बीपी सही में हाई होगा वो इसका एक्सपेंसिव कार्ड फॉर्मेट जो ये नौटंकी है सीफास्ट टाइप ए कार्ड, ये आपका बीपी हाई कर देगा। ऐसा क्यों? क्योंकि सी ये पहले सबसे पहले सोनी कार्ड उतारने का कोशिश किया था जिसको एक्स क्यू डी कहते हैं, सोनी ने बनाया था, सोनी का पिट गया। तो सोनी ने क्या किया कि कॉम्पैक्ट फ्लैश एसोसिएशन ने भी एक सी फास्ट कार्ड बनाया था, वो भी पिट गया। तो वो दोनों शादी कर लेते हैं कि भैया ठीक है, सी फास्ट एसोसिएशन जो है, कॉम्पैक्ट फ्लैश एसोसिएशन जो है, वो ये फॉर्मेट उठा लेगा, एक्स क्यू डी का फिजिकल फॉर्मेट उठा लेगा और उसको नया ब्रांडिंग करेगा जिसे हम लोग सी फास्ट एस्पेक्ट कहते हैं। बोले एक्स क्यू डी और ये एक जैसा दिखता है, कारण वही है, एक जैसा ही फिजिकल फॉर्मेट है, और उसको सोनी ने उतार दिया और ये चल गया। इसीलिए यही आपको पैनासोनिक, नाइकॉन, कैनन, सोनी के प्रो एंड में चलेगा, और सोनी उस कार्ड को इस्तेमाल ना करने की जगह पे टाइप ए इस्तेमाल कर रहा है। और इसका दाम इतना ज़्यादा है क्योंकि कोई और कंपनी उतारी नहीं, ये आपको अभी बहुत सारी कंपनी उतार रही है। क्यों उतार रही है? जैसे सैनडिस्क हो जाए, डन क्लीन हो जाए, प्रोरेज हो जाए, बहुत सारी कंपनी इसके लिए उतारना शुरू कर दिया है। तो आ, आपका ये प्रो ग्रेड हो जाए, मैं प्रो रेस बोल रहा हूँ, प्रो ग्रेड। तो सी फास्ट एक्सप्रेस हर कंपनी क्यों उतार रही है और ये क्यों नहीं, टाइप ए सिर्फ एक कंपनी इस्तेमाल करती है सोनी, और सी फास्ट एक्सप्रेस हर कंपनी इस्तेमाल करती है, जैसे कि आपका नाइकॉन हो जाए, पैनासोनिक हो जाए, फूजी हो जाए, कैनन हो जाए, सब इस्तेमाल कर रही है। तो उसका खूब सारा कंपटीशन है, दाम बहुत कम है, मतलब एक हज़ार डॉलर से ज़्यादा आप दीजिएगा तो भी इसमें एक टेराबाइट नहीं मिलेगा आपको। वो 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 सही में आपका दिमाग खराब कर देगा। कार्ड सब इतना महंगा, आपको यू एच एस टू इस्तेमाल करना पड़ेगा। यू एच एस टू ठीक है, उतना महंगा नहीं और एक्चुअली सबसे सस्ता ऑप्शन है, लेकिन फिर साइड इफेक्ट है कि यू एच एस टू में आपका बफर परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं होगा, वीडियोस के बहुत सारे स्लो एंड फास्ट मोड उतने अच्छे नहीं चल पाएंगे। तो वही समझ, ये जेन्युइनली मुझे गुस्सा लगता है कि भाई आपने ही ये फॉर्मेट बनाया था, अपना ही फॉर्मेट पे गोली क्यों मार रहे हो सर? मतलब आप ही का फॉर्मेट है ना, आप ही यूज़ करो, मतलब क्योंकि उससे दिक्कत होता है। हाँ, थैंकफुली आपको रॉ अगर इसे निकालना है तो रॉ निकालने के लिए आप ये करोगे, एक्सटर्नल करोगे, उसमें आप three point five inch S S D इस्तेमाल करोगे तो वो ज़्यादा बेटर है। बट ये ये जनरली स्टूपिड है, यस लाइक अगर आप, मैं लूँगा तो, तो मैं तो सीधे U H S two card ही लूँगा। जैसे A seven S, A seven mark four लेने का सोच रहा हूँ तो उसमें तो यू एच एस टू ही इस्तेमाल करूँगा। तो वही देखिए, ये सोनी वालों के लिए बहुत बढ़िया है और उनके लिए नहीं है जो अभी मतलब A seven R mark four लिए हैं, मार्क फाइव में कूदने का ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपको उसमें दिक्कत हो रहा है ऑटो फोकस से तो आप भले कूद सकते हैं, लाइक तो जनरली उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। और क्रॉप जो ये वीडियो पे ज़बरदस्ती के ऊपर क्रॉप दे रहे हैं वो अब मुझे वही लग रहा है कि ये लोग क्रॉप सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि हमारा ए वन कोई क्यों खरीदेगा या हमारा एस सीरीज़ क्यों खरीदेगा, इसलिए कर रहे हैं। तो देखिए ये आपको पसंद सूट करता है कि नहीं, बता दीजिए मुझे नी-, नीचे कमेंट पे। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन सोनी के बारे में, A seven R mark five के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।